नमस्कार, आप देख रहे हैं next9Awaz, मैं हूं आपके साथ सिराज। 28 दलों का india गठबंधन एक बार फिर से अब चर्चा में आ गया है। दरअसल फारूक अब्दुल्ला ने, जो कि जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अगर india गठबंधन में किसी भी तरीके से विवाद होता है और पार्टियां अगर जो है india alliance से नाता तोड़ती हैं तो देश में जल्द ही तीसरा गठबंधन देखने को मिल सकता है। ये बात उन्होंने जब कही जब जो है अब Loksabha chunav में महज कुछ ही महीने बाकी हैं। ऐसे में जो है लगातार india गठबंधन में एक असमंजस का माहौल है। एक तरफ जो है कांग्रेस टीएमसी से जो है लगातार संघर्ष कर रही है सीटों को लेकर, वहीं अखिलेश यादव भी अब पीछे हटने को तैयार नहीं है। ऐसे में कांग्रेस के सामने तमाम तरह की चुनौतियां हैं। एक तरफ जो है mamatabanerjee, अखिलेश यादव, nitishkumar, Lalu Yadav और एनसीपी शरद पवार और उद्धव ठाकरे जैसी बड़े नेता और बड़ी पार्टियां सामने हैं। लेकिन कांग्रेस को लगातार अब इन राज्यों में, खासतौर पे हम बात करें बंगाल और बिहार, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में सीटों को लेकर लगातार संघर्ष करने को लेकर देखा जा रहा है। लेकिन इसी बीच फारूक अब्दुल्ला ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अगर india गठबंधन में किसी भी तरीके से विवाद होता है तो देश में जो है Loksabha chunav से पहले जल्द ही तीसरा गठबंधन देखने को मिल सकता है। अब ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि क्या Loksabha chunav से पहले देश में जो है तीसरा दल बनेगा, आखिर उसका नाम क्या होगा और आखिर फारूक अब्दुल्ला इतना बड़ा बयान चुनाव से पहले क्यों दे रहे हैं? क्या फारूक अब्दुल्ला को यह आभास हो गया है कि Loksabha chunav से पहले india गठबंधन नहीं टिक सकेगा? उसी india गठबंधन की हम बात कर रहे हैं जो लगातार दावे करती है कि केंद्र में बैठी शक्तिशाली बीजेपी पार्टी को सत्ता से बाहर करनी करेगी। लेकिन इसी बीच जो है सीट शेयरिंग को लेकर तमाम तरह की विवाद देखने को मिलता है। एक तरफ जो है nitishkumar संयोजक बनाने और पीएम बनाने को लेकर भी काफी ज्यादा विवादों में घिरे रहते हैं, तो दूसरी तरफ टीएमसी नेता mamatabanerjee भी लगातार जो है बयान देती हुई नजर आती हैं। अखिलेश यादव भी कांग्रेस को लगातार चुनौती दे रहे हैं। इसी बीच जो है फारूक अब्दुल्ला का यह बयान दर्शाता है कि india गठबंधन में कुछ भी अब जो है एक हो सकता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9Awaz के साथ।